दर्शकों, हर हर महादेव। आप सभी का हमारे चैनल shiv katha upay पर बहुत बहुत स्वागत है। कैसी हैं आप सब? मैं आशा करती हूं दर्शकों आप सभी स्वस्थ और सुरक्षित होंगे। दर्शकों, आप सभी जानते हैं कि 15 अगस्त और 16 अगस्त दोनों ही दिन अधिक मास की, सावन अधिक मास की अमावस्या तिथि है। अमावस्या तिथि के इस उपलक्ष्य पर यदि आप देवादिदेव महादेव की कृपा प्राप्त करना चाहते हैं, अपने मन की सभी कामनाओं को पूर्ण करना चाहते हैं, तो आज के दिन प्रदोष काल के समय पर महादेव के मंदिर जाकर इस एक उपाय को आप अवश्य ही कर लें। आपके जीवन की समस्त कामनाएं पूर्ण होंगी और महादेव के आशीर्वाद से आपके सभी बिगड़े हुए कार्य भी बनने लगेंगे। तो चलिए जानते हैं कौन सा उपाय है जिसे आपको प्रदोष काल के समय पर करना है। पूजनीय पंडित जी ने अपनी श्री शिव महापुराण कथा में विशेष रूप से इस उपाय का वर्णन किया है। चलिए जानते हैं, लेकिन उससे पहले दोस्तों, यदि आप हमारी चैनल पर नए हैं, पहली बार मेरी आवाज को सुन रहे हैं, तो चैनल को तुरंत ही सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर क्लिक कर दीजिए। क्या करना है आपको, प्रदोष काल के समय पर आपको महादेव के मंदिर जाना है। अपने संग आपको 5 बेलपत्र लेकर जाना है। बेलपत्र ना मिले तो परेशान ना हो, शिव जी पर जो बेलपत्र अर्पित है आप उन्हें एक बार शुद्ध जल से धोकर उपाय में प्रयोग कर सकते हैं। इसी के साथ 5 साबुत आपको चावल के दाने लेकर जाना है। जी हाँ, जिसे हम अक्षत के नाम से भी जाना जाना जाता है। बिना अक्षत के कोई भी पूजा पाठ कभी भी संपन्न नहीं मानी जाती है। तो 5 सेगे चावल के दाने और बेलपत्र। सबसे पहले आपको चावल के दाने अर्पित करने हैं शिवलिंग पर, अपनी कामना कहना है। उसके बाद पांचों बेलपत्र को एक साथ अर्पित कर डंडी जलाधारी की तरफ हो और आपका मुख उत्तर दिशा की ओर हो। बेलपत्र अर्पित कर 7 बार अपनी कामना को दोहराएं और 11 बार श्री शिवाय नमस्तुभ्यम मंत्र का उच्चारण करें। कामना पूर्ण होगी। हर हर महादेव।